Hi guys, welcome to Adda twenty four seven. मैं हूं आपकी मेंटोर रितिका और आज लेके आई हूं एक बहुत important video for the bankers. Why? Because see, Bank of Baroda ने सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को ये नोटिफिकेशन निकाला है regarding the recruitment of experienced professionals in the M S M E vertical. तो एम एस एम ई वर्टिकल में स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स रिक्वायर्ड है बैंक ऑफ बड़ौदा को, जिसके लिए उन्होंने एक्सपीरियंस्ड प्रोफेशनल्स की डिमांड की है। तो उसके लिए जो रिक्रूटमेंट होने वाला है, एलिजिबिलिटी को लेके काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं कि एक्सपीरियंस चाहिए, because they have mentioned experienced professionals है, तो क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए एग्जैक्टली, क्या प्रोफाइल रहेगा एक्सपीरियंस्ड प्रोफेशनल्स का, तो वही आज मैं आपके साथ डिस्कस करने आई हूँ इस छोटी सी क्रिस्प वीडियो में। ठीक है, अच्छा, मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूँ उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आप लोगों से to subscribe to our YouTube channel. अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप प्रिपेयर कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए या ऑफिसर बनना चाहते हैं और सोच रहे हैं तैयारी शुरू करें, तो you ensure that you hit that bell button हमारे यूट्यूब चैनल पे। ऑल्सो हमारी मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आपको काफ़ी फ्री कंटेंट को एक्सेस मिलेगा, जैसे current affairs quizzes, daily practice quizzes, इस सब का आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं जी। आप भी आप हमारी डाउनलोड कीजिए और हमारा जो यूट्यूब है चैनल उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आते हैं मुद्दे की बात पे। तो एलिजिबिलिटी और क्वालिफिकेशन को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा था, तो हमने सोचा एक वीडियो ले आते हैं जिससे आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाए। आ, ये छह दिसंबर को लेके आए हैं नोटिफिकेशन बैंक ऑफ बड़ौदा और छब्बीस दिसंबर तक इसकी लास्ट डेट है बेसिकली एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की। तो ये जो पोस्ट है that is senior manager M S M E relationship. तो आप देख रहे हैं स्केल थ्री रहेगा ये, सीनियर मैनेजर ऑफ कोर्स है ना। और वैकेंसीज आई हैं टू फिफ्टी, मिनिमम एज इसकी ट्वेंटी एट है जी और मैक्सिमम है थर्टी सेवन। सबसे पहले तो यही एलिजिबिलिटी है जी। अब जब आप इसकी एक्चुअली में एक्सपीरियंस देखेंगे तो you will see के ये बिल्कुल सही एज है, क्योंकि इन्होंने बोला है कि दो एरियाज हैं जो आपको फुलफिल करने हैं। पहला आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, दूसरा वर्क एक्सपीरियंस। ये दोनों मिलकर ही आप जो है एलिजिबल बनोगे इस पेपर में अपीयर करने के लिए। ठीक है, तो पहली क्वालिफिकेशन क्या है जी आपकी, ग्रेजुएट होने चाहिए आप in any discipline with minimum sixty percent marks in all semesters. तो सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स चाहिए आपको एग्रीगेट। तो पहली कंफ्यूजन ये होती है कि क्या मुझे हर सेमेस्टर में देखने हैं या फिर ओवरऑल देखने हैं। तो ओवरऑल मार्क्स चाहिए आपको सारे सेमेस्टर्स के मिला के सिक्सटी परसेंट बनने चाहिए। या फिर जो आप देखेंगे दूसरा जो आपका एक्सपीरियंस है वो रहेगा पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर एम बी ए हो आपकी मार्केटिंग फाइनेंस या उसके इक्विवेलेंट में किसी, या फिर कोई और इक्विवेलेंट प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन जो एम बी ए के साथ में जाती होगी। इन दोनों में से एक क्वालिफिकेशन चाहिए, पर इनके साथ में ना एक्सपीरियंस वैरी करेगा। अब कैसे देखिए, अगर आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं, अच्छा ये भी क्लियर कर देती हूँ, परसेंटेज है वो आपका जो सी जी पी ए होता है ना वो नहीं है, सी जी पी ए को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, यूनिवर्सिटीज़ देती हैं एक मेथड टू कन्वर्ट it, वो आप यूज़ कर लीजिएगा। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपके पास होना चाहिए eight years of experience of relationship credit management, preferably in S M M S M E banking with any bank. तो किसी भी बैंक के साथ में अगर आपका रिलेशनशिप या क्रेडिट मैनेजमेंट के डोमेन में आपका काम रहा है, प्रेफरेंस है ये एम एस एम ई बैंकिंग में। प्रेफरेंस का मतलब ऐसा नहीं है कि मैंडेटरी है, मैंडेटरी है कि आपके पास आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए क्रेडिट मैनेजमेंट में, रिलेशनशिप का, किसी भी बैंक में, एन बी एफ सी में, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में। ग्रेजुएट हैं तो आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए, तो ऑफकोर्स अट्ठाईस साल तो मिनिमम एज हो ही जाएगी ना, अगर आप ग्रेजुएट होते भी तुरंत लग गए थे, ट्वेंटी वन ईयर्स में आप ग्रेजुएट हो जाते हैं, तो ये सोच के इन्होंने अट्ठाईस साल रखा है। बट अगर आप मास्टर्स किए हैं, मास्टर्स के साथ में आपको चाहिए सिक्स ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस उसी डोमेन में, ठीक है। तो मास्टर्स में ऑफकोर्स एज बढ़ जाएगी आपकी, तो इन्होंने मैक्सिमम एज रखी है थर्टी सेवन, ट्वेंटी एट से थर्टी सेवन, सिक्सटी परसेंट है, तो आपका जो एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए आठ सालों का। क्रेडिट uh, मैनेजमेंट या रिलेशनशिप में प्रेफरेंस दी है कि आपने एम एस एम ई सेक्टर में ही काम किया हो बैंकिंग वाले में, पर नहीं भी किया होगा तो ऐसा नहीं है नहीं चलेगा। और जी पोस्ट ग्रेजुएशन किया है या एम बी ए किया है फाइनेंस मार्केटिंग में या उसके किसी इक्विवेलेंट में, तब आपको छः साल का एक्सपीरियंस चाहिए। ये है जी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो इन्होंने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। I am so sorry. तो इसमें आपको बिल्कुल अच्छे से क्लैरिटी चाहिए। ये पूरा इनका ही नोटिफिकेशन है जो मैंने यहाँ से उठाया हुआ है, जो पॉइंटर्स मैं आपको बता चुकी हूँ वो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि एक बार क्विकली आपको दोबारा से मैं गो थ्रू करके बता देती हूँ ताकि कोई मन में डाउट ना रह जाए। जैसे कि eligibility criteria specified herein, basic criteria है अप्लाई करने के लिए, ठीक है। और आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, आप नेशनैलिटी इंडियन नेशनल होने चाहिए हो, आपकी अगर कैटेगरी है let's say general हो, ओ बी सी हो, एस सी हो, एस टी हो, उसका आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए प्रॉपर, अपने डॉक्यूमेंट्स कागज पूरे होने चाहिए आपके। तो एज जो शो करे आपका डॉक्यूमेंट, क्वालिफिकेशन शो करे, वर्क एक्सपीरियंस शो करे, जिसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, ये इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। सी जी पी ए में अगर आपको मार्क्स दिए गए हैं उसको परसेंटेज में आप कन्वर्ट करेंगे, अपनी यूनिवर्सिटी से उसका क्राइटेरिया ले लीजिए। और इन्होंने बोला है कि अगर नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मेथड यूज करना पड़ेगा जो इन्होंने दिया है। ऑल सेमेस्टर और ईयर्स के एग्रीगेट मार्क्स काउंट किए जाएंगे जी, और उसको फिर आप मल्टीप्लाई कीजिए हंड्रेड से। तो ये कहाँ पे यूज होगा, जहाँ पे ऑनर्स के मार्क्स लिए जाते हैं ओनली, ठीक है। इसमें इतना प्रॉब्लम वैसे नहीं आना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है जिनको एक्सपीरियंस है छः या आठ सालों का, उस वक्त तक में percentage was a nominal criteria, normal criteria जो यूज़ किया जाता था। अभी सी जी पी ए जो है पिछले पाँच से छः सालों से आने लगा है, तो आपको इतना प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, ठीक है।
सिटीजनशिप को भी लेके अगर आपका कोई डाउट है तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया हो सकते हो, सब्जेक्ट ऑफ नेपाल हो सकते हो, भूटान हो सकते हो, तिब्बतन रेफ्यूजी हो सकते हो, या फिर अगर आप माइग्रेट किए हो, let's say who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African country से अगर आप माइग्रेट कर गए थे जनवरी नाइनटीन सिक्सटी टू से पहले, ये इन्होंने दिया हुआ है। देखो ये नॉमिनल चीज़ें होती हैं जो उनको लिखनी ही होती हैं, बट I think majorly आपको पता है इंडियन नेशनल हो, सिक्सटी परसेंट वाला क्राइटेरिया फुलफिल करते हो, एज ब्रैकेट में आते हो twenty eight to thirty seven और वर्क एक्सपीरियंस है। Those are the major things that you need to know. ठीक है, ये ही एक ऑब्जेक्टिव था इस वीडियो का, आपको पूरा क्लैरिफिकेशन देना कि अगर आप इस एग्जाम के लिए एस्पायर कर रहे हो तो आपको पता हो कि येस I am eligible, और कंफ्यूजन ना रखो, अपीयर करो उसमें। अच्छा, एक चीज़ और है, अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई गाइडेंस चाहिए है, कोई डाउट अभी भी है मन में regarding the exam pattern, regarding the exam preparation, तो ना इस सेशन के नीचे आपको एक गूगल लिंक मिलेगा, आप उसको फिल कर सकते हैं। एज ऑफ now हमारा अभी कोर्स नहीं है इस एग्जाम को लेके, but we really want to support you guys. जैसे आज ये वीडियो आया है तो आप गूगल फॉर्म फिल कीजिए, अपनी क्वेरी वहां डालिए, we would be more than happy to help you in solving your queries. हम आपसे खुद कॉन्टैक्ट करेंगे और आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व करेंगे। ठीक है, that's it guys, ये मेरा एक छोटा सा ऑब्जेक्टिव था इस वीडियो को लेकर आने का। अगर आप किसी ऐसे स्टूडेंट को जानते हैं जो प्रिपेयर कर रहा है, या आप खुद हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं R B I grade B, NABARD grade A, SEBI grade A या अदर बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, तो हमारी ऐप पे जाके कोर्सेज को चेकआउट जरूर कीजिएगा। ठीक है, thank you so much for precious time, wishing you all the best and Google form में प्लीज क्वेरी डालिए, हम आपको हेल्प करेंगे। Thank you.